ओ भाई साब यार हमने सोचे नहीं था ये वाली लेविल इतनी ज्यादा एजी होगी तो देखो करना कुछ नहीं है जो हमारा ये पत्थर इसको यहां पर लगाना और भाईया प्टाक दिस इस काले से चैल में चला जाना है तो देखो यार ये वाली लेविल हो चुकी है किलि तब इस एपल को खा पाएंगे क्योंकि यार ऐसे तो ऊपर जा नहीं पाएंगे तो देखो हमको अपने इस वोर्म को बड़ा करना पड़ेगा देखो हमने एपल खा ली तो इधर से आके साइड में चलो भीया देखते हैं यहां से चला गाएगा यह नहीं ओपी यार यहां से चला गया ज़ेवल भी हो चुकि है किलियर तो यहां लेविल्टु हमने लेविल्टू हमने कम्प्लीट कर दिया देखो क्या करेके उड़हका खाने के नहीं और हेजिबगाने के बड़ बढ़ बड़ा है तो देखो याँ इस सींपाइज हो हिवंच जाएक तो यार यह वाली लेवल भी हो चुकी है किलियर तो अब आचुके हम लेविल 14 पे तो यार मेरे को एक अदर टफ लग रही है इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना वड़ेगा कैसे जाए कैसे जाए डारेक्ट जाए क्या ऐसे नहीं हो पाएगा देखते हैं ऐसे करके चलो बह आड़ से यह फिर ऊपर जाएंगे उपर जाके देखेंगे औरे नहीं आ फिर से फस गयार मैं ऐसे तो नहीं हो सकता यार फिर से पहाई हम दूबार से री ट्राइया पड़ेगा इसको क्योंकि ये वाला अब दूस्वाले इस में जाएंगे इस मिन में चल देखते हैं यहा हम पार करके रहेंगे कुछ ना कुछ तो आइडिया लगाएंगे जिस वैसे हम यह किलियर कर पाए तो देखो यार यहां पर ऐसे आना है और ठीक है बहुत बढ़िया बहुत सब्सक्राइब अब ऊपर जाएंगे और ऊपर जाके यार आसानी से निकल गये यार देखो यार हम इसको देखो यहां पर हमको नीचे लाना है तो यह इस पत्थर को यह नीचे गिरा देंगे ओपी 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 गिर गया अब उपर जाके वह यह अपल का लेगे जिससे हमारा वॉर्म एक पॉइंट जादा बढ़ जाए तो देखो यार बढ़ गया यह वाला अब इधर से देखते हैं हो जाएगा यह और नहीं घिर गया है हमारा वॉर्म नीचे तो मैं अब समझ का कैसे करना है इसको समझ में आगा मेरे मतलब करना कुछ नहीं हमने पार करते था पस पत्थर को धकेलना था वह हमसे नहीं हो पाया तो यह इस वोर्म को हम लेके चलेंगे यहां पि एक सपोर्ट तो यहां पर गिरा दियो और नीचे जाके इस ब्लैक वॉल में आसानी से चले जाएंगे देखो यार यह वाली लेविल भी यार इजी पीजी हो गई अभी तक मतलब देखा जाए तो बस एक ही लेविल आया था जो टफ था उँ भाई सो अब यह वाला लेवि अब से ब्हुंद जेएंगे यहां कितनी दूर यह वह यहां पर हम पहुची नहीं पार है आए हम क्या करे क्या करें इस अफ़फ एकल इस पत्थर को दगें पर लेकिन यहार ऐसे मनीना देखो ब्लैक होल तक जाने के लिए भी बिगो इस पत्तर प्थर को धकेल सकते हैं मत खाल खाली है यहां पर हमारा वह एक पॉइंट बढ़ा हो गया और नहीं बें हमसे गलती हो गया अब इस पत्थर को कैसे करें यार नहीं हो पाएगा यार यह पत्तर हम पत्तर को यहां पे तो सरकात यह पढ़ लेकिन दूसरे वाला पत्तर भी लाना था जिस पर हम चड़के देखो यहां तक पहुच पाए बस एक ही पॉइंट का अंतर और वह एक पॉइंट का अंतर यह पत्तर करेंगा तो दोबारा रिट्राइ करना पड़ेगा हमको तभी हो पाएगा हम समझ के यार कैसे करना है सबसे पहले इस पत्तर को भईया इस गड़्डे में धकेलना है ज यहां पर हमारा रास्ता हो चुका है किलियर बस दूसरे पत्तर को सही ठीकाने लगाना पड़ेगा तभी हम कुछ इस एपल को खापाएंगे तो यहां पे तो भॉक्त सही यहां पर हम येपल को easy-peasy तरीके से खा लेंगे तो यहां पर आसान था और इस पत्तर को धकेलते हो तो इस वोर्म के जो ब्लैक वोर में होले इसके नीचे ले जाएंगे तो देखो यार अब इजी पीजी यह वाली लेवल भी हो चुकी है किलियर तो यह थोड़ा सा तफ ता पड़ लेकिन थोड़ा सा दिमाग हमने भी लगा है जिस वेज़े यह किलियर हो पर ओंभाई सॉप आब यहाली लेवल यह दोनों पत्तर वहाँ है और एपल हमारी वाह है तो जो एपल को खा लेग जिससे हमारा वोर्म बढ़ जाए तो चलो आपल हमने खा लिए प्तर को नीचे गिराना है ठीक है इस ओपक्तर को भी हम नीचे गिराएंगे आज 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 बहुत सही मेरे व जा रहा है हमारा वोर्म मतलब वर्म तो बढ़ चुका है ओरे भॉइस ऐसे कैसे हो गया हमको दोबार से समझ में आ गया कि कैसे क्या करना कि वहां पर हम से गलती होगी त्सलिए हमने रेट्राइग किया हमको भी अपल को नहीं गानी इसको पत्तर ना उसको नीचे गिराना है लिए जिसवाज़े से नीचे गिर पाई यह इस वाले पफ्र को और नीचे से धक्का देंगे लेशे मों को सुचए वाद मिल जाए इस डाइक हो तक जाने के लिए तो देखो यारं यहụell भी हो चुकिए यह किलियर अभी तक यहां लेविल 17 भी हमने क्लियर कर दिए तफ लेविल अभी तक वो नहीं आपाई जो हम चाहते हैं कि औरे भाई सौब यहां पैपल खालेंगे बहुत बढ़िया और इस वाले पत्तर को नीचे गिरा देंगे अब यह वाला पत्तर इसको भी लाके औरे भ इराना पड़ेगा तब जाकि हम्को इस जहांतने निकल पाएंगे यार टो यह वाले लेविल 13 भी थोड़ा और ज्यादा Tuff आ गई किसा आव हम इससे कड़ लेंगे यारा हम जितना हम को अपने उपर भरोसा है तो कर लेंगे His कर्णा कुछ है AM पथर अगर इसको यहाँ पे लहाएंगे तो हो पाएगा ना सायद हो जाए आप लेकिन आपक पाल। चुल्च से दूर तो इस ब्लाइक करते हैं दोबारा से नहीं करते हैं यहां पर इस पत्र को फिर से धकेल यहां ने जैसा पहले किया था बस गलती नहीं करेंगे अब इस एपल को खाएंगे अरे नहीं फिर से तो इस एपल को नहीं खाए अरे यहां से फिर से हमको रीट्राई करना पड़ेगा क्योंकि और कोई चांस नहीं है हमारे पास जाने के लिए तो फिर से भाई रेट्राई मार देते हैं देखो यार यह वाली लेविल है विल्कुल टफ जो हमको चीटना कि हमां यही है विल्कुल कड़क राप्चिकमाल तो देखो इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ रहा है हमको नहीं तो यार सब इजी पीजी थे बस यह देखो थोड़ा सा क्या कर क्या कर इस पत्थर को अगर धके लिए हम इधर की तरफ तो तब काम बन पाएगा है नहीं पर या फिर से हमको रिट्राइ मारना पड़ेगा देखो फिर से हमने एपल के पास तो आगे एपल को डारेक्ट भी नहीं खा सकते क्योंकि यार ऐसी हम हमें हैंगिंग हो रही है वो तो नीचे आगे हम थोड़ा सा राइट घूम के फिर इधर इस वाले पत्थर को अब कहना ल खाए कैसे खाए इस पत्तर का अरेजमेंट से अरेजमेंट क्या ही हो सकता है यार तोड़ा सा मेर को सोचने दो क्या करे क्या करे ठीक है अभी तक हम सही जा रहे हैं हमको इस वाले पत्तर को भी यार इधर ही लाना पड़ेगा तब जाके हम एपल को खा पाएंगे और नहीं हैंगिंग हो गए यहां पर बहुत सही बहुत बढ़िया यहां पर आप क्या करेंगे ऐसे नहीं कर सकते और नहीं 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 नीचे गिर जाए और फिर से हमसे गलती हो गई यार फिर से हमसे गलती हो गई वैसे देखा जाए तो हम बिना एपल के कर सकते हैं कि इसको प यह हैं पार लेकिन हम बिन एपल के खाने कि अरे फिर से यार नीचे जाने वाले क्योंकि हमसे गलती हो गहीं यह जा हम नहीं चाहते है इस बार हम को यार थोड़ा जंजट जमाल करना पड़े इस बार तारेक्ट करने कि जो करेंगे समझ में आगे मेरे को कैसे बना है तो प्तर को तब जाके हम इस लेविल को आरे नहीं बस लेविल और तो गिंटी हो गई वाई यह मैं बार और कैसे मैं कहिए हमने बार कर रहा हूं ऐसे हम को gdyby आर ऐसे तो टाइम लग जाएगा यार क्योंकि यह लेविल है देखो यार जानदार जिसमें हमको बार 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 रेट्राई करना पड़ रहा है देखा तुमने इस यारी अब कहना बिना एप्टल के करेंगे इसको पार तो इस वाले पत्थर को लगाएंगे यहां पर ठीक है ओपी ओपी और भाई सा हमार यह वर्म चला गया ब्लैक होल में तो मेरे भाई लगा यार यही पर वीडियो को एंड करते हैं